Love contract. आइए जानते हैं आगे इस स्टोरी में क्या हुआ। आरोही रोते हुए छत पर चली जाती है। आरव भी आरोही के पीछे जाता है। आरोही अपने आप को नॉर्मल करके खड़ी हो जाती है। आरव आरोही से कहता है, आरोही, तुम उस अमन की बात पर ध्यान मत दो। आरोही हंसकर कहती है, नहीं आरव जी, हम ठीक हैं और उन्होंने ठीक ही कहा है, हम नौकरानी ही तो हैं, पर हमें भगवान से ये शिकायत हमेशा रहेगी कि उन्होंने हमें इतना मजबूर क्यों कर दिया है कि हमें नौकर बनकर जीना पड़ रहा है। आरव जी, एक आप हैं जिसके पास इतना बड़ा घर है, खाने के लिए खाना है, हर वो चीज़ है जो आपको चाहिए। हमारे पास तो ना घर है, ना खाने को कोई ठिकाना। भगवान भी कितनी नाइंसाफ़ी करता है ना लोगों के साथ, कि किसी को इतना दे देता है कि संभालने के लिए हाथ कम पड़ जाते हैं और किसी को बिल्कुल भी नहीं देता। हम बस यही चाहते हैं कि जल्द से जल्द आपके पैसे पूरे हो जाएं और हम यहाँ से चले जाएं। इतना कहकर वो वहाँ से चली गई। आरव वहीं खड़ा आरोही की बातों को सोच रहा था। आज इतने दिनों बाद उसने आरोही की इतनी आरोही को इतना मायूस और दुखी देखा था, नहीं तो वो तो हमेशा हंसती मुस्कुराती रहती थी। उस दिन के बाद उन दोनों में बहुत कम बात होने लगी। आरव और आरोही अपने अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे थे। आरव और आरोही दोनों का ही ये लास्ट ईयर था। दोनों अलग अलग फील्ड से थे। आरोही एमबीए कर रही थी, वहीं आरव इंजीनियरिंग। कुछ ही दिनों में उन दोनों के एग्ज़ाम का दिन भी आ गया और धीरे धीरे एग्ज़ाम ख़त्म हो गए। लास्ट एग्ज़ाम ख़त्म होते ही आरव आरोही से कहता है, आरोही मेरे साथ शॉपिंग पर चलोगी प्लीज़? मेरी पसंद ना बहुत बेकार है, इसलिए बोल रहा हूँ। आरोही भी इतने दिनों से कहीं घूमने नहीं गई थी। वो कहती है, ओके। दोनों शॉपिंग मॉल आते हैं। आरव सारी चीज़ें आरोही की पसंद की ही ले रहा था। उससे पूछ पूछ कर आरोही इरिटेट हो रही थी कि कोई बंदा एक भी चीज़ अपनी पसंद की क्यों नहीं लेता। और चुपके से आरव आरोही के लिए भी कुछ ड्रेसेस ले लेता है। आरव आरोही को लेकर एक रेस्टोरेंट आता है और दोनों वहीं डिनर करते हैं। वहीं आरोही को आरव का ये नेचर समझ नहीं आ रहा था। वो उससे लड़ भी नहीं रहा था और ना ही उसे कभी परेशान कर रहा था। दोनों डिनर करके घर आते हैं। आरोही सोने जाने लगती है तो आरव आरोही को ड्रेस देकर कहता है, ये लो तुम्हारे लिए। तो आरोही कहती है, ये ये क्या है? आरोही देखती है तो उसमें चार पांच जोड़ी कपड़े थे। आरोही कहती है, हम हम ये नहीं ले सकते, हमें नहीं चाहिए। आरव कहता है, मैं दिल से दे रहा हूँ, प्लीज़ रख लो, प्लीज़। आरोही उन कपड़ों को रख लेती है और सोने चली जाती है। आरव बहुत खुश था कि आरोही ने उसके लिए हुए, उसके पसंद किए हुए कपड़े ले लिए। आज वो बहुत खुश था, न जाने उसके दिल को एक सुकून सा मिल रहा था। अगले दिन आरव के कुछ फ्रेंड्स एग्ज़ाम ख़त्म होने की खुशी में पार्टी रखी थी। आरव आरोही से पूछता है कि वो उसके साथ पार्टी में चलेगी, तो आरोही मना कर देती है क्योंकि अमन के उस इंसिडेंस के बाद आरोही आरव के फ्रेंड से नहीं मिलना चाहती थी। आरव भी ज़्यादा ज़िद नहीं करता। आरोही एक मूवी देखने लगती है। सारा काम हो चुका था और आरव भी आज घर पर खाना नहीं खाने वाला था। आरव पार्टी के लिए निकल जाता है। पार्टी हॉल में आरव के सारे क्लासमेट्स वहाँ आए हुए थे। वहीं अमन भी मौजूद था, पर आरव अमन की शक्ल भी नहीं देखना चाहता था। अमन भी आरव को गुस्से भरी नज़रों से देख रहा था, क्योंकि एक नौकरानी के लिए आरव ने उसके बचपन के दोस्त पर हाथ उठाया। ये बात उसकी ईगो को हर्ट कर रही थी, उसके ईगो को हर्ट कर रही थी। देव और जय कहते हैं, यार अमन भूल जाना यार उस बात को। अमन कहता है, कैसे भूल जाऊं, तुम्हारे लिए होगी वो नॉर्मल बात, पर अमन मल्होत्रा के लिए नहीं, और इसका बदला तो मैं लेकर रहूँगा। वहीं आरव की कुछ फीमेल फ्रेंड्स उसके साथ फ्लर्ट करने की कोशिश कर रही थी, बल्कि चार सालों से आरव पर लाइन मार रही थी, पर आरव किसी को भाव ही नहीं देता क्योंकि वो जानता था कि वो सब उसके पैसों के पीछे हैं।
वहीं अमन एक वेटर को बुलाकर सॉफ्ट ड्रिंक में शराब मिला देता है और आरव को देने को बोलता है और वेटर को एक नोटों की गड्डियाँ भी देता है अपना मुँह बंद रखने के लिए। अमन जानता था कि आरव कभी शराब नहीं पीता और अगर पिएगा तो क्या होगा। तो हेलो एवरीवन, आई होप आपको ये एपिसोड भी पसंद आया हो और आई थिंक गाइस कि आपको ये एपिसोड और ये स्टोरी पसंद नहीं आ रही है तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आपको ये स्टोरी पसंद नहीं आ रही है तो मैं दूसरी स्टोरी लिखने की, अच्छी स्टोरी लिखने की कोशिश करूँगी। तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको किस टाइप की स्टोरियाँ सुनना पसंद है, जिससे मुझे पता लग सके कि आप किस टाइप की स्टोरियाँ पसंद करते हैं। बेसिकली मुझे पता है आपको डेविल की लव, जुनून, जुनूनियत से भरी स्टोरियाँ पसंद है, बट मुझे आप थोड़ा सा हिंट दे दीजिए कि आपको किस टाइप की लव स्टोरियाँ पसंद हैं। क्या आप वैम्पायर की लव स्टोरी देखना चाहते हैं या डेविल की या फिर माफिया की? तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं काफ़ी कंफ्यूज हूँ कि मैं अपनी नेक्स्ट जो स्टोरी है वो किस बेस पर लिखूँ, वैम्पायर पर लिखूं, माफिया पर लिखूं या नॉर्मल लव स्टोरी लिखूं, तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो thank you for watching and जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को एंड लाइक कर दीजिए मेरी वीडियो को, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता रहे। और मुझे कमेंट में प्लीज़ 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 ज़रूर बताइएगा कि आपको ये स्टोरी पसंद आ रही है या नहीं और मैं आगे आने वाली स्टोरियाँ कैसी लिखूँ। प्लीज़ मैं वेट करूँगी, प्लीज़ गाइज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा।